सभी को मेरा नमस्कार। मैं महिमा अग्रवाल आज आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ Mere bachhpan ke din। यह पाठ महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखा हुआ है और उन्होंने अपने बचपन के दिनों को याद करते हुए बताया है कि उनके ख़ानदान में लड़कियों को पैदा होते ही मार दिया जाता था, इसलिए 200 वर्षों के बाद महादेवी ने अपने परिवार में जन्म लिया था। उनके बाबा ने दुर्गा पूजा करके कन्या को मांगा था, इसलिए उनके बचपन में कभी भी कोई कष्ट नहीं आया और उनका बचपन बहुत ही अच्छे तरीके से बीता। उन्हें घर पर उर्दू, फारसी, अंग्रेजी आदि की पढ़ाई का प्रबंध भी उनके लिए किया गया था। उनकी माताजी ने उन्हें Hindi पढ़ना सिखाया था। पंचतंत्र की कहानियों का उन्होंने अध्ययन किया था, पढ़ाई की थी, लेकिन उर्दू में उनका मन नहीं लगता था। उन्हें मिशन स्कूल में दाखिल करवा दिया गया था, लेकिन मिशन स्कूल भी उन्हें अच्छा नहीं लगा, तो उन्हें क्रास्थवेट गर्ल्स कॉलेज की पाँचवीं कक्षा में प्रवेश दिलाया गया, यानी कि एडमिशन दिलाया गया। जब वो हॉस्टल में थी तो वहाँ पर सुभद्रा कुमारी चौहान जी से उनकी मित्रता हुई। सुभद्रा कुमारी भी कविताएँ लिखती थी और महादेवी जी की माता भी भक्ति के गीत लिखती और गाती थी, और उन्होंने अपनी माता जी से कविता लिखने की प्रेरणा ली थी। इन्होंने पहले ब्रजभाषा में लिखना शुरू किया था। सुभद्रा कुमारी चौहान की संगति में रहती थी वो, और महादेवी जी ने खड़ी बोली Hindi में कविता लिखना शुरू कर दिया था। जब सुभद्रा को पता चला कि महादेवी लिख छिप छिप कर कविताएँ लिखती हैं, तो उन्होंने उनकी कॉपियाँ ढूंढ करके कविताओं का पता लगाया और पूरे हॉस्टल में ये बात बता दी कि ये कविताएँ लिखती हैं, और इन दोनों की मित्रता और भी गहरी हो गई। जब ये छात्रावास में खेला करती थी तो दोनों बैठ कर के तुकबंदी किया करती थी, और कुछ सौभाग्य था कि दोनों की पत्र पत्रिकाओं में कविताएँ छपा करती थी। महादेवी जी की कविता पर पकड़ निरंतर बढ़ती जा रही थी और वो अभी कवि सम्मेलनों में भी जाने लगी थी। उस समय Hindi प्रचार का समय था। महादेवी ने इस शुभ कार्य में अपनी कविताओं के माध्यम से अत्यंत योगदान दिया। कवि सम्मेलनों में श्री हरिओध, श्रीधर, रत्नाकर, ये सब बड़े-बड़े महान कवि आते थे और ऐसे सम्मेलनों के लिए सुनने के लिए महादेवी हमेशा व्याकुल रहा करती थी, क्योंकि उनका पूरा रुझान कविता की ओर था।
एक बार उन्हें कवि सम्मेलन में चांदी का नक्काशीदार कटोरा इनाम में मिला तो गांधी जी उनके भवन में आए हुए थे और आनंद भवन जो था एक उस समय स्वतंत्रता संग्राम का केंद्र बना हुआ था, यानी कि वहाँ पर काफ़ी सारे स्वतंत्रता सेनानी आया जाया करते थे। और महादेवी जी उनकी सखियों के साथ, फ्रेंड्स के साथ अपने जेब खर्ची के जो पैसे थे वो बचा करके देश के लिए बलिदान कर देती थी, यानी कि देश हित के लिए उन्हें दे देती थी। तो गांधी जी को जब उन्होंने अपना कटोरा दिखाया तो गांधी जी ने उस समय उनकी कविता नहीं सुनी, बल्कि उनका कटोरा रख लिया। और महादेवी जी कटोरे को देश के प्रति समर्पित करके बड़ी खुश हुई कि उन्हें कटोरा देश के लिए देना अच्छा लगा, यानी कि उन्हें। तो महादेवी वर्मा के छात्रावास में काफ़ी अलग-अलग स्थानों से बच्चियाँ पढ़ने के लिए आई हुई थी। उसमें जेबुनिसा नाम की एक मराठी लड़की भी थी जो महादेवी वर्मा जी का साफ सफाई का काम देखती थी और Hindi मराठी दोनों भाषाएं उसे आती थी। किंतु वहाँ रहने वाले उस्तानी जीनत बेगम को मराठी बोलने पर अच्छा नहीं लगता था, किंतु जेबुन कहती है कि जब हम मराठी हैं तो मराठी ही बोलेंगे। अवध से आई हुई कन्याएं अवध बोलती थी और बुंदेलखंड से आई हुई बालिकाएं बुंदेली भाषा बोलती थी। जो जहाँ से आया हुआ था वो वहीं की भाषा बोलता था और सभी मिलकर के एक मेश में खाना खाते थे और एक प्रार्थना का उच्चारण करते थे। सभी लोग मिलकर एक ही प्रार्थना गाते थे, किसी प्रकार का कोई मनोभाव या भेदभाव या विवाद नहीं था। और जब महादेवी वर्मा विद्यापीठ में आई तो आ, उनके आने पर बेगम साहिबा का किस्सा उन्होंने लिखा, जिसमें बताया कि विद्यापीठ में जब वो उच्च शिक्षा ग्रहण करने हेतु आई थी तो भी उनके बचपन में जो उन्हें संस्कार मिले थे वो यूं के यूं बने रहे। जिस भवन में महादेवी जी रहती थी उसी में जवारा के नवाब भी रहते थे। तो उनकी बेगम कहती थी कि महादेवी वर्मा उन्हें ताई कहे और बेगम के बच्चे महादेवी की माताजी को चची जान कहते थे। दोनों परिवारों में अत्यंत प्रेम था, कोई भेदभाव नहीं था। बच्चों के जन्मदिन भी मिलकर के मनाए जाते थे। बेगम साहिबा अपने बच्चों को तब तक पानी नहीं देती थी जब तक महादेवी उन्हें राखी ना बांधे। इसी प्रकार मुहर्रम पर इनके लिए भी नए वस्त्र यानी नई ड्रेसेस बनाई जाती थी।
Mahadevi Verma ji के छोटे भाई के जन्म के अवसर पर बेगम साहिबा ने उनके पिता से कह करके नेग लिया था और बच्चे के लिए नए वस्त्र भी बनवाए थे। उन्होंने ही बच्चे का नाम मनमोहन रखा था। वही मनमोहन बड़े होकर के जम्मू और गोरखपुर विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर बने। इनके घर में अवधी बोली जाती थी, लेकिन बाहर Hindi और उर्दू का प्रयोग होता था। शुरू में जब भारत के वातावरण में निकटता और स्नेह का भाव था और बाद तक उतना ही बना रहता, तो आज भारतवर्ष की कहानी कुछ अलग होती। इस प्रकार से महादेवी वर्मा ने अपने बचपन की कुछ यादों को इस पाठ में संजोया है, प्रकाश डाला है। अगर आपके इस पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching.